कही पहाडों से बरस्ती आफत, कही सडकों पराय पत्थर, कही नदियों में उफार, कही आफत में जान, कही बारिश से हाहकार, कही लोगलाचार, ते भूमी में कुदरत का कहर बरपा है, केदारनाथ से लेकर गंगोत्री तक प्रकृती अपनी विनाश लीला दिखा रही है, तेज बारिश में हुए लैंडसलाइट के बाद सडके जाम हो गई है, पहाणों से आया भारी मलबा, सड अपने साथ बहा ले गया है, गंगोत्री नेशनल हाईवे पर नेताला के पास से सामने आई तबाही की इन तस्वीरों को देखिए, जहां सडक हुआ करती थी, वहाँ आप मलबे का धेर है, और उसी मलबे के धेर में फसी है एक कार, ये कार सडक पर सरपट दोड रही थी, लेकिन पहाड से ऐसा लैंडसलाइड हुआ कि कार मलबे में ही फसी रह गई, श्रेष्ट उत्राखन पर आपदा की ग्राउंड रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं, इसी मार्क पर पीछे की ओर आपको गाडियों की लंबी कतार नजर आएगी, ये गाडियां मार्क बंद ली सपर करते हुए नजर आए, तो कहीं लोग ऐसे भी थे, जो अपनी जान जोखिम में डाल कर मलबे के बीच से पैदल ही आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे थे। गंगोत्री विधायक सुरेश चोहान ने अफसरों के साथ सिरी और उडरी गाव का निरिक्षन किया, अफसरों और जनप्रतिंदियों ने आपदा से हुए नुकसान का अकलन किया और ग्रामीनों को हर संभव मदद का भरोसा भे दिया। विधायक सुरेश चोहान ने विभागी अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कि राहत और बचाब कारियों को तुरंच शुरू किया जाए। साथ ही आपदा में खशतिग्रस पुल, सडक, नहर और पाइपलाइन की मरम्मत भी कराई जाए। साथ ही जिन ग्रामीनों को आपदा में नुकसान हुआ है उन्हें आर्थिक मदद भी उपलब्द कराई गई है। बहुत ज्यादा साथ ही जिन ग्रामीनों के खेद भी तो पर तमाम रस्ते जो है जो तूट गए है उनको बनाने के लिए निर्देशित कर दिया गया है। उत्राखन में बारिश अपने साथ भारी आफत लेकर आई है। जल सेलाब और लैंसलाइड ने जिन्दगी को मुश्किलों में डाल दिया है। बारिश से लोगों को भारी नुकसान हुआ है। ग्रामीनों के घर उजड़ गए हैं और खेती बरबाद हो गई है। ऐसे में ग्रामीनों को सरकार से ही मदद किया है।